हाँ जी नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी बच्चों का हमारी इस YouTube channel study with Ritesh में। तो दोस्तों कल की क्लास में हम लोगों ने समय, दूरी और चाल के क्वेश्चनों को किया था, यानी पहले हम लोगों ने कुछ फॉर्मूले जाने, उसके बाद हम लोगों ने कुछ vvi Questions किया था। तो दोस्तों आज की क्लास का ये पार्ट टू रहने वाला है, यानी पार्ट वन मैंने कल करवा दिया है। तो यदि अभी तक आप लोगों ने पार्ट वन नहीं देखा समय, दूरी और चाल का, तो आप लोग पार्ट वन भी देख लीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए बच्चों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए।
क्वेश्चन है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही 130 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक पुल को 30 सेकंड में पार कर जाती है, तो पुल की लंबाई है, कैसे बनाइएगा? तो जब भी, भी रेलगाड़ी से संबंधित प्रश्न आ जाए और बोला जाए कि कोई रेलगाड़ी है भाई, किसी पुल को पार कर रही है, किसी प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, इतना समय ले रही है, तो सिंपल सा एक फॉर्मूला लगा देना है। कौन सा? चाल बराबर दूरी बटा समय। Speed is equal to distance upon time. अब देखिए स्पीड चाल कितना दे रखा है, 45 किलोमीटर प्रति घंटा। बच्चों किलोमीटर प्रति घंटा में दे रखा है और ऑप्शन पे एक नज़र दीजिए, ये मीटर में है, तो क्या कीजिएगा, किलोमीटर प्रति घंटा को बदलना होता था मीटर पर सेकंड में, तो हम लोग क्या करते थे, गुना में पाँच बटा अठारह कर देते थे। तो यहाँ पे गुना में पाँच बटा अठारह कर दीजिए और फिर बराबर में दूरी, दूरी, अब दूरी यहाँ पे क्या होगा, तो दूरी यहाँ पे यही होगा, रेलगाड़ी की जो लंबाई होगी और पुल की जो लंबाई होगी दोनों को जोड़ देना है। बात समझ में आ रहा है? जब भी, भी दूरी का बात कहेगा ना, तो इसमें रेलगाड़ी की लंबाई तो होगा ही होगा, दिया रहेगा, ठीक है, और पुल की लंबाई भी कभी-कभी हो सकता है दे दे, कभी पुल की लंबाई दे दे तो रेलगाड़ी की लंबाई ना दे, ठीक है, तो दोनों की लंबाई को जोड़ देना है। बात समझ में आया? रेलगाड़ी की लंबाई, पुल की लंबाई। अब मान लीजिए कभी-कभी पुल की लंबाई ना देगा, कभी-कभी बोल देगा प्लेटफॉर्म की लंबाई, तो यहाँ पे जो भी लंबाई दे, देगा, रेलगाड़ी की, पुल की लंबाई, प्लेटफॉर्म की लंबाई, सबको जोड़ देना है। तो यहाँ पर देखिए तो 130 मीटर लंबी रेलगाड़ी, यानी रेल, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, 130 मीटर है। और उसके बाद पुल का बात किया गया है, तो पुल की लंबाई कितनी है, वही तो निकालना है, तो प्लस में एक्स कर देंगे और अपॉन में समय कितना है, समय कितना है, 30 सेकेंड है, बना दीजिए, छः तिया अठारह, छः पच्चीस तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस। अब देखिए पंद्रह पच्चे पचहत्तर और पचहत्तर में पाँच से गुना कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, जल्दी से बताओ। पचहत्तर में पाँच से गुना कीजिएगा तो ये तीन सौ पचहत्तर आएगा, तो तीन सौ पचहत्तर बराबर में एक सौ तीस प्लस एक्स, तो एक्स बराबर यहाँ से क्या हो जाएगा, तीन सौ पचहत्तर माइनस एक सौ तीस, कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा आपका दो सौ पैंतालीस मीटर, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आया? दूरी में क्या कीजिएगा, यहाँ पे रेलगाड़ी की लंबाई है उसको लिख देना है और पुल की लंबाई है, मतलब दूरी जब भी रहेगा ना तो लंबाइयों को जोड़ देना है। अगला क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में तथा एक दूसरे 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार कर जाती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या है? देखिए अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में पुल की लंबाई पूछा था, पुल की, अब यहाँ पे रेलगाड़ी की लंबाई पूछ रहा है। यानी देखिए कभी-कभी होगा क्या, आपको प्लेटफॉर्म की लंबाई दे देगा तो रेलगाड़ी की लंबाई पूछ लेगा, है ना, या फिर कभी-कभी रेलगाड़ी की लंबाई आपको दे देगा तो आपसे प्लेटफॉर्म की लंबाई पूछ लेगा। ठीक है, आ रही है बात समझ में बच्चों? तो यहाँ पे आपको रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात करनी है। तो बच्चों मैंने सिर्फ एक ही फॉर्मूला बताया था, चाल बराबर दूरी बटा समय, बस जिनको ये याद है वो बना लेंगे क्वेश्चन। अब यहाँ से देखिए दो कंडीशन होगा, क्यों? इसलिए क्योंकि एक रेलगाड़ी है, पहले तो वो एक सौ बासठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में पार करती है, उसके बाद एक दूसरा प्लेटफॉर्म होता है 120 मीटर लंबा, उसको 15 सेकंड में पार करती है। तो एक चीज़ बताइए, यहाँ से दूरी क्या हो जाएगा, दूरी प्लेटफॉर्म की लंबाई प्लस में रेलगाड़ी की लंबाई, यही ना होगा। तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या है, एक्स है, और प्लस में इस प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या है, एक सौ बासठ मीटर है, तो एक सौ बासठ कर दीजिएगा, और अपॉन में क्या लिखिएगा, समय कितना है, 18 सेकंड है। तो ये चीज़ क्या हो गया, चाल हो गया, चाल बराबर दूरी बटा समय हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर आ जाइए दूसरा कंडीशन क्या होगा, यानी वही रेलगाड़ी जब 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, रेलगाड़ी वही है यानी रेलगाड़ी की लंबाई वही रहेगी, अब ये 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, तो मैंने कहा था ना रेलगाड़ी की लंबाई हो प्लेटफॉर्म की लंबाई हो, सबको जोड़ देते हैं, तो दोनों को जोड़ दीजिए, है ना। अब ये जो रेलगाड़ी 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितना सेकंड में पार करती है, तो 15 सेकंड में पार करती है, बस बराबर कर देना है। यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि रेलगाड़ी की लंबाई क्या है। तो बना दीजिए जल्दी से।
तो चलिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ सॉल्व करके। तो यहाँ पे इक्वेशन क्या आया था, x plus एक सौ बासठ अपॉन में eighteen is equal to x plus one twenty upon में फिफ्टीन, ठीक है। तो इसको काटिए बच्चों, चला जाएगा ही, तीन के पार से काटिए, तीन छः अठारह, तीन पच्चीस पंद्रह, ठीक है। अब दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो फाइव एक्स प्लस में, अब एक सौ बासठ में पाँच से गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, देखिए पाँच दूनी दस, दस का एक हाथ से लेख लीजिएगा और सोलह पच्चीस अस्सी और एक इक्यासी, यानी आठ सौ दस आ जाएगा। और फिर छः एक्स और फिर प्लस में एक सौ बीस में छः से गुना कीजिए सात सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से x बराबर कितना आ जाएगा, देखिए तो 810 में से 720 को घटाइए तो ये आ जाएगा नब्बे मीटर। तो यहाँ से आप ही बताइए रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी, नब्बे मीटर होगी, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, 84 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी 6 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से विपरीत दिशा में दौड़ रहे व्यक्ति को 4 सेकंड में पार कर जाती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या है। बच्चों मैंने बताया था जब भी भी रेलगाड़ी से संबंधित प्रश्न रहे तो केवल एक ट्रिक का यूज करना है, एक फॉर्मूला याद रखना है, चाल बराबर दूरी बटा समय। शुरू से यही बताते आ रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी, तो अगर मैं पूछूँगा यहाँ से बच्चों कि रेलगाड़ी की चाल कितनी है, ट्रेन की चाल कितनी है, तो आप लोग क्या बोलिएगा, सर 84 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी 6 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से विपरीत दिशा में दौड़ रहे व्यक्ति को 4 सेकंड में पार कर जाती है। ये जो देख रहे हो ये 6 किलोमीटर प्रति घंटा, ये किसकी चाल है, तो देखो यहाँ पे बोल रहा है 6 किलोमीटर प्रति घंटा की जो चाल है ना, ये व्यक्ति की चाल है, ठीक है। तो 6 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से विपरीत दिशा में दौड़ रहे व्यक्ति, तो व्यक्ति की चाल कितनी है, मैन की चाल कितनी है यहाँ पे, ये 6 किलोमीटर प्रति घंटा है, है ना। और ये दोनों विपरीत दिशा में है, विपरीत दिशा में समझते हो, अपोजिट डायरेक्शन में। तो मैंने देखिए जैसे मान लीजिए ट्रेन जो है इस डायरेक्शन में जा रही है और आदमी जो है इस डायरेक्शन में जा रहा है, यानी एक दूसरे के ये विपरीत हैं, तो विपरीत दिशा में है। तो मैंने आपको कहा था कि जब दो रेलगाड़ी या कोई भी दो वस्तुएँ एक दूसरे के विपरीत में हो तो वहाँ क्या करना है, अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो वहाँ स्पीड को क्या कीजिएगा, स्पीड को क्या कीजिएगा, जोड़ दीजिएगा। हमेशा यह मैंने बताया था अगर सेम डायरेक्शन में हो तो स्पीड को घटा देना है, दोनों को स्पीड को घटा दीजिएगा। और अगर ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में विपरीत दिशा में तो चालों में क्या कर देना है, जोड़ देना है, चालों को जोड़ देना है। तो यहाँ विपरीत दिशा में है तो चाल को क्या कीजिए, जोड़ दीजिए। तो चौरासी में छः को जोड़िएगा तो नब्बे आ जाएगा, लेकिन ये नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है ना, आपको आंसर मीटर में लाना है बच्चों। तो क्या कीजिएगा, फिर से वही बात, कोना में पाँच बटा अठारह कीजिएगा और फिर बराबर में अब दूरी, दूरी किसका पूछा है, रेलगाड़ी। यहाँ पे दूरी क्या होगा, रेलगाड़ी की लंबाई ही होगा ना, व्यक्ति की तो कोई यहाँ पे बात होगा नहीं। यहाँ पे क्या करना है, ये जो दूरी है ना, यहाँ पे क्या लिखिएगा, यहाँ पे लिखना है रेलगाड़ी की लंबाई क्या है, वही निकालना है आपको। तो दूरी क्या मान लीजिएगा, एक्स मान लीजिएगा, क्योंकि रेलगाड़ी की लंबाई ही निकालना है, तो इसको एक्स मान लीजिए। समय कितना दिया हुआ है, चार सेकंड का दिया हुआ है। देखिए तो अट्ठारह पच्चे नब्बे, तो पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा आपका, सौ मीटर आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे पुल या प्लेटफॉर्म जैसा तो कुछ दिया नहीं था, पुल या प्लेटफॉर्म दिया रहता तो उसकी लंबाई को भी ऐड करते, लेकिन यहाँ पे सिर्फ रेलगाड़ी की लंबाई की बात हुई है, तो रेलगाड़ी की लंबाई ही हमको निकालना था, तो उसको हम लोग एक्स मान लेंगे, यही हमारा दूरी भी हो जाएगा और रेलगाड़ी की लंबाई भी हो जाएगी। ठीक है, आ रही है समझ में बच्चों बात, क्वेश्चन समझ में आया है तो जल्दी से यस कीजिए। तो यहाँ पे देखिए व्यक्ति की लंबाई नहीं लेना है आपको, एक चीज़ हमेशा याद रखना, लंबाई होगा तो ट्रेन की लंबाई होगा, प्लेटफॉर्म की लंबाई होगा, पुल की लंबाई होगा, व्यक्ति का कोई लंबाई यहाँ पे नहीं लीजिएगा। ठीक है, आ रही है बात समझ में? हाँ, तो यहाँ रेलगाड़ी की लंबाई पूछा था तो हम लोगों ने रेलगाड़ी की लंबाई को एक्स मान लिया, उसके बाद सब चीज़ तो दिया ही हुआ था, बन गया क्वेश्चन। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ी जिनकी लंबाई क्रमशः 120 मीटर तथा 80 मीटर है, एक ही दिशा में क्रमशः 40 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गतिमान है, एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा? बच्चों एक ही फॉर्मूला का यूज करेंगे हम लोग, कौन सा, चाल बराबर दूरी बटा समय। ठीक है, अब यहाँ से देखिए ये ट्रेन, यहाँ पे दो ट्रेन है, एक को ए मान लेते हैं, एक को बी मान लेते हैं। ठीक है, ट्रेन ए की जो लंबाई है बच्चों वो कितनी दे रखी है, ट्रेन ए की लंबाई 120 मीटर है, ट्रेन बी की लंबाई जो है वो कितनी मीटर है बच्चों, ये 80 मीटर है। ठीक है, इसी तरह से ट्रेन ए का जो स्पीड है वो कितना दे रखा है बच्चों, स्पीड तो ये दे रखा है 40 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है, और ट्रेन बी का स्पीड कितना दे रखा है जल्दी से बता दीजिए, तो ये 50 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है। इतना लिख लीजिए, वैसे तो लिखने का भी कोई ज़रूरत नहीं था क्योंकि देखिए मैं क्वेश्चन को कैसे बनाऊंगा, आप लोग भी बना लीजिएगा। तो देखिए ट्रेन ए की जो लंबाई 120 मीटर दिया हुआ है, ट्रेन बी की लंबाई 80 मीटर दिया हुआ है, और ये ट्रेन ए की स्पीड 40 किलोमीटर प्रति घंटा है और ट्रेन बी की स्पीड जो है बच्चों ये 50 किलोमीटर प्रति घंटा है। अब देखिए क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ते हैं। दो रेलगाड़ी जिनकी लंबाई 120 मीटर तथा 80 मीटर है, एक ही दिशा में, एक ही दिशा में क्रमशः 40 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गतिमान है, एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगेगा। देखिए बच्चों यहाँ पे बोल रहा है एक ही दिशा में, एक ही दिशा में बोला है ना, it mean same direction.
तो सेम डायरेक्शन यानी जब दो ट्रेनें सेम डायरेक्शन में होगा तो वहाँ स्पीड को क्या कीजिएगा, स्पीड में अंतर कीजिएगा। मैंने बताया था, मैंने बताया था ना कि जब दो रेलगाड़ी सेम ही दिशा में हो, एक ही दिशा में हो, तो वहाँ स्पीड को क्या करना है, स्पीड का अंतर ले लेना है। यानी सेम से मैंने बताया था ना, सेम से सब्सट्रैक्शन याद रखना है, सेम से सब्सट्रैक्शन, ठीक है, सेम से सब्सट्रैक्शन बच्चों याद रखना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अब इनकी चालों का अंतर कितना हो जाएगा देखिए तो 40 और 50 है, ट्रेन ए की चाल 40 है, ट्रेन बी की चाल 50 है, तो अंतर कितना हो जाएगा, ये 10 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। लेकिन आंसर जो है देखिए सेकंड में है, यानी मीटर पर सेकंड में होता है, तो गुने में पाँच बटा अठारह कर देंगे, ठीक है। अब देखिए दूरी में क्या हो जाएगा, अब दूरी में दोनों ट्रेनों की लंबाइयों को ऐड कर देना है, क्योंकि यहाँ पे पुल प्लेटफॉर्म आदमी जैसे तो बात हुआ नहीं है, दो ट्रेन की लंबाई ही ऐड होगा ना, तो दोनों ट्रेन की लंबाई कितनी है, एक की 120 है, दूसरे की 80 है, तो दोनों को ऐड कर दीजिए, कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा। और समय निकालना है तो अब बताइए नहीं निकलेगा, ऑफ कोर्स निकल जाएगा। बताइए जल्दी से कितना होगा, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, पाँच चौके बीस हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, टी बराबर अठारह चौके कितना होता है बहत्तर, तो बहत्तर सेकंड जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आ रही है बच्चों समझ में क्वेश्चन, यानी ऑप्शन नंबर बी आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? देखिए आप लोग भी बनाइएगा, घर पे प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। एसपीडी बुक से बना सकते हो, एसडी यादव से बना सकते हो। ये बुक आपको अगर आपके पास नहीं भी है बुक्स, तो ये बुक्स जो है आप लोग बच्चों प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। मान लीजिए आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं अच्छे से, तो आपके पास बुक नहीं है, मान के चलता हूँ आप लोग के पास बुक नहीं है, तो आप लोग प्ले स्टोर पे जाइएगा, वहाँ एस डी यादव बुक होगा या फिर एस पी डी मैथ्स, कोई सा भी एक बुक को डाउनलोड कर लीजिएगा। और जितना मैं क्लास करवाता हूँ मैथ्स का, हर एक क्वेश्चन को बनाइएगा, देखिए आपसे बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ियाँ एक दूसरे की ओर क्रमशः चौवन किलोमीटर प्रति घंटा तथा 48 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गतिमान है। यदि पहली रेलगाड़ी की लंबाई 250 मीटर हो तथा वह एक दूसरे को 18 सेकंड में पार कर ले तो दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई होगी। तो प्यारे बच्चों अब मुझे बता दो, ऐसे क्वेश्चन को देखेंगे आप तो आपको सबसे पहला स्टेप क्या करना होगा? आप सबसे पहला स्टेप यहाँ पे क्या कीजिएगा मुझे ये बताइए। रेलगाड़ी से संबंधित जब भी आपको ऐसा प्रश्न मिल जाएगा तो आपके दिमाग में क्या क्लिक होगा, कौन सा फॉर्मूला आपके दिमाग में क्लिक होना चाहिए, जल्दी से बताइए तो, जल्दी से हर एक स्टूडेंट बताएंगे, मैं देख रहा हूँ।
हर एक स्टूडेंट बताएंगे, जब भी, भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए, कितना भी लंबा चौड़ा क्वेश्चन क्यों ना हो, रेलगाड़ी की बात की गई हो, तो आप लोग के दिमाग में क्या चीज़ क्लिक होना चाहिए, पहला स्टेप क्या लिखना होगा, तो वेरी गुड, क्या लिखना होगा, चाल बराबर दूरी बटा समय। बस 50% क्वेश्चन बन चुका। कैसे, तो देखिए बोल रहे हैं दो रेलगाड़ी एक दूसरे की ओर, एक दूसरे की ओर समझ रहे हो, अपोजिट डायरेक्शन। तो यहाँ से आपको ये पता चल गया ना कि दो रेलगाड़ी हैं एक दूसरे की ओर क्रमशः चौवन किलोमीटर प्रति घंटा तथा 48 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गतिमान है। तो मान लेते हैं ट्रेन वन, ट्रेन वन की जो स्पीड है बच्चों चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है। ट्रेन वन की जो स्पीड है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, और ट्रेन टू की जो स्पीड है वो कितनी है, 48 किलोमीटर प्रति घंटा है। ठीक है, समझ में आया? तो आप ही बताओ एक दूसरे की ओर है ये, यानी अपोजिट डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे चाल क्या होगा, चाल को हम लोग जोड़ेंगे या घटाएंगे, जल्दी से बताइए। तो कई बार मैं बता चुका हूँ, जल्दी से यहाँ पे चाल को क्या कीजिएगा, अगर दो ट्रेनें अपोजिट डायरेक्शन में हो तो चाल क्या होगी, चाल को जोड़ देंगे हम लोग, है ना, वेरी गुड। तो चौवन और 48 को जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, देखिए आठ चार बारह, पाँच चार नौ, एक दस, यानी एक सौ, एक सौ दो। तो एक सौ दो किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन आंसर में क्या है, मीटर में है, तो 102 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको मीटर पर सेकंड में बदलना होगा तो पाँच बटा अठारह करना होगा। अब दूरी में क्या होगा, दो रेलगाड़ी की बात की गई है ना, तो दोनों को जोड़ दीजिए आपस में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोल रहा है पहली रेलगाड़ी की लंबाई 250 मीटर है और दूसरी रेलगाड़ी की लंबाई निकालना है, तो पहली रेलगाड़ी की लंबाई को 250 लिख दीजिए और दूसरी का वैल्यू निकालना है ना, तो प्लस में एक्स कर दीजिए और अपॉन में समय कितना दिया हुआ है बच्चों, 18 सेकंड दिया हुआ है। बना कि नहीं बना, एकदम हल हुआ है। 18 से 18 काट दीजिए। अब 102 में 5 से गुना कीजिए तो पाँच दूनी दस, दस पच्चे पचास और एक इक्यावन, तो 510 बराबर में 250 प्लस में एक्स। इतने को सॉल्व कीजिए और जल्दी से बताइए तो क्या आ रहा है। 510 में से 250 घटा लीजिए, 510 में से 250 को घटा लीजिए, वेरी गुड, कितना आ जाएगा, तो ये 260 मीटर आ जाएगा, 260 मीटर। तो चलिए बच्चों, चलिए स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर। एक साइकिल सवार एक निश्चित दूरी का आधा 6 किलोमीटर प्रति घंटा तथा शेष आधा 5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर कुल 11 घंटे का समय लेता है, वह दूरी कितनी है, यानी वो दूरी जो है वो कुल दूरी वो कितनी है वही आपको बताना है। ठीक है, तो स्टूडेंट जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, अगर आपको क्वेश्चन में बोला जाए कि कोई निश्चित दूरी है और उस निश्चित दूरी का आधा भाग x kilometre प्रति घंटा की चाल से चला गया और आधा भाग y kilometre प्रति घंटा की चाल से चला जाता है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि एक निश्चित दूरी था, है ना, उस निश्चित दूरी का आधा भाग जो है वो x kilometre प्रति घंटा की चाल से चला गया और फिर आधा जो दूरी है उसको y kilometre प्रति घंटा की चाल से चला गया। तो ऐसे में क्या कीजिएगा, आपको पहले कुल दूरी मान लेना है टू एक्स, कुल दूरी आप टू एक्स मान लीजिएगा। अब यदि मैं पूछूं आधा दूरी क्या होगा इसमें, तो आप लोग क्या बोलिएगा, एक्स होगा। कुल दूरी जब आप लोग टू एक्स मान लिए हो तो आधा दूरी क्या बोलिएगा, एक्स होगा। तो वो एक्स दूरी चलता है, यानी आधा दूरी चला, किस चाल से चलता है बच्चों, छः किलोमीटर प्रति घंटा। तो एक्स बटा छः कर दीजिएगा, यानी एक्स दूरी चलता है छः किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलता है, ठीक है। फिर प्लस में दे दीजिएगा और फिर बोल रहा है कि शेष आधा दूरी, तो अब शेष आधा दूरी कितना बचा, एक्स बचा। अब ये शेष आधा दूरी किस रफ्तार से चलता है, तो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। और ये टोटल करने में इसको समय कितना लग जाता है बच्चों, ग्यारह घंटा का समय लग जाता है। अच्छा देखिए, समय बराबर ही ना होता है दूरी बटा चाल, दूरी बटा चाल। तो देखिए आधी दूरी जो है वो छः किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चला और फिर जो आधी दूरी है वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चला, और इस दौरान इसको टोटल समय ग्यारह घंटे का लगा, ठीक है। तो छः और पाँच का एलसीएम लीजिए, सॉल्व कर दीजिए इसको। छः और पाँच का एलसीएम लीजिएगा तीस हो जाएगा, तो यहाँ से फाइव एक्स प्लस ये सिक्स एक्स हो जाएगा और is equal to eleven. तो यहाँ से इलेवन एक्स अपॉन में थर्टी और बराबर में इलेवन, तो इलेवन से इलेवन कट गया, तो एक्स बराबर कितना आ गया, ये आपका क्या आ गया, दूरी आ गया। तो दूरी कितना आ गया, तीस किलोमीटर आ गया। लेकिन आपको पूछा क्या है बच्चों, यहाँ पे, यहाँ पे आपसे क्या पूछा है, हाँ यहाँ पे आपसे कुल दूरी पूछा है, कुल दूरी एक निश्चित दूरी वो कितनी है। तो x का मान कितना आया, तीस किलोमीटर आया। तो यहाँ पे टू गुने में x की जगह क्या कीजिएगा, तीस कर दीजिएगा, थर्टी कर दीजिएगा, तो ये कितना आ जाएगा, कुल दूरी साठ किलोमीटर आ जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए एक क्वेश्चन मैं आप लोग को देता हूं, बनाइए तो जल्दी से। चलिए क्वेश्चन है, एक आदमी किसी यात्रा का आधा भाग, किसी यात्रा का आधा भाग जो है 21 किलोमीटर प्रति घंटा तथा शेष भाग 24 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर पूरी यात्रा 10 घंटे में चल लेता है, तो यात्रा की कुल दूरी क्या होगी? तो बताइए जल्दी से, मैं आपको समय देता हूं बच्चों 30 सेकंड का। चलिए जल्दी से बनाइए क्वेश्चन, बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही टाइप है।
चलिए देखिए मैं बना देता हूँ। यात्रा की कुल दूरी पूछा है, तो बच्चों कुल दूरी क्या मान लेना है आपको, मैंने कहा था कुल दूरी क्या मान लेना है, टू एक्स मान लेना है, है ना। तो अब इसमें कुल दूरी आप लोगों ने टू एक्स मान लिया। अगर मैं आपसे पूछूं कि आधी दूरी क्या होगी तो आप लोग क्या बोलिएगा, एक्स। तो एक्स दूरी को 21 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। एक्स दूरी को यानी आधी दूरी जो है वो 21 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चला। फिर प्लस में अवशेष दूरी कितना बचा, तो एक्स ही बचा। भाई टू एक्स में से एक्स दूरी जो है चलता है 21 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो अब कितना दूरी बचा, अभी भी एक्स दूरी बचा। तो ये एक्स दूरी चलता है 24 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, और इस दौरान इसको जो समय लगता है वो 10 घंटे का समय लगता है, है ना। ये क्या है, समय। और देखिए समय बराबर ही ना होता है दूरी बटा चाल, दूरी बटा चाल। आया बात समझ में? चलिए तो अब यहाँ पर मुझे 21 और 24 इसको सॉल्व कीजिए तो 21 और 24 का एलसीएम कितना हो जाएगा, तो आप लोग बोलिएगा सर एक सौ अड़सठ हो जाएगा। पढ़े होंगे आप लोग तो ये आप लोगों ने निकाल लिया होगा। 21 और 24 का एलसीएम क्या होगा, एक सौ अड़सठ होगा। अब 21 के पाड़ा में एक सौ अड़सठ कितनी बार में आता है बच्चों, तो कितनी बार में आता है जी, जल्दी से बताइए। वेरी गुड, आठ बार में आता है, तो यहाँ आठ एक्स हो जाएगा। प्लस में 24 के पाड़ा में एक सौ अड़सठ कितना बार में आता है, तो ये सात बार में आएगा, यानी सेवन एक्स हो जाएगा, ठीक है, और ये बराबर में दस हो जाएगा। तो देखिए तो अब ऊपर मैं लिख देता हूँ आठ सात कितना होता है, पंद्रह एक्स होता है, तो पंद्रह एक्स बराबर में एक सौ अड़सठ और फिर बराबर में दस। इसको काटिए, पाँच के पाड़ा से तीन बार में चला जाएगा, ये दो बार में चला जाएगा, ठीक है। इसको फिर से काटिए, चला जाएगा तीन पच्चे पंद्रह और तीन छः अठारह, यानी छप्पन बार में। तो x बराबर कितना आ जाएगा, ये छप्पन गुने दो, छप्पन गुने दो कीजिएगा तो ये एक सौ बारह आया है। लेकिन यहाँ पे बच्चों निकालना क्या है बच्चों, टोटल डिस्टेंस निकालना है। तो x का तो वैल्यू निकल गया एक सौ बारह और कुल दूरी टू एक्स है, तो टू और x की जगह कितना कर दीजिएगा, एक सौ बारह कर दीजिएगा, तो एक सौ बारह दूनी कितना होता है, दो सौ चौबीस होता है। तो दो सौ चौबीस किलोमीटर कुल दूरी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड, काफ़ी बच्चों का सही था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, स्थान ए पर एक सिपाही खड़ा था, उससे 500 मीटर दूरी पर स्थान बी पर एक चोर उसे देखता है और आगे की ओर 15 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भागता है। उसी क्षण सिपाही 20 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उसका पीछा करता है। तो ज्ञात कीजिए सिपाही चोर को कितने समय में पकड़ लेगा और सिपाही अपने स्थान से कितनी दूरी पर चोर को पकड़ेगा। यानी दो चीज़ आपको बताना है यहाँ पे, पहला तो टाइम कि सिपाही जो है चोर को कितने समय में पकड़ लेगा, और दूसरा डिस्टेंस यानी सिपाही अपने स्थान से कितनी दूरी पर चोर को पकड़ेगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है।
ये क्वेश्चन बच्चों दिखने में काफ़ी लॉन्ग लग रहा होगा आप लोगों को, है ना, लेकिन है कुछ नहीं। देखिएगा एकदम चुटकी चुटकी में बनेगा ये क्वेश्चन, ठीक है। चुटकी बजाइए, बजाइए जल्दी से, बना। तो बच्चों देखिए इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे चुटकी में। तो देखिए मैंने आप लोग को एक फॉर्मूला बताया था, एक ट्रिक बताया था कि जब भी भी दो ट्रेन, दो वस्तु, दो व्यक्ति का बात होता था तो उस समय हम लोग अगर सेम डायरेक्शन होता था तो चाल क्या लेते थे, निगेटिव में लेते थे। मान लीजिए दो ट्रेन हैं और एक ट्रेन जो है इस दिशा की तरफ जा रही है और दूसरी ट्रेन भी इसी दिशा की तरफ जा रही है, है ना, यानी ये दोनों दो ट्रेन है और दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो उस समय हम लोग चाल को निगेटिव ले लेते थे, है ना। और अगर ट्रेन, दो ट्रेन अगर एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है, अगर दो ट्रेन एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में, मान लीजिए ये ट्रेन ए है जो इस दिशा की तरफ जा रही है और एक ट्रेन बी है जो इस दिशा की तरफ जा रही है, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो उस समय में यानी अपोजिट डायरेक्शन में जब रहती थी तो उस समय हम लोग स्पीड को क्या कर देते थे, जोड़ देते थे, प्लस कर देते थे। अब देखिए यहाँ पर बात यह है कि एक पुलिस है और एक चोर है, तो एक चीज़ बताइए मुझे, ये लोग सेम डायरेक्शन में भागेंगे या अपोजिट डायरेक्शन में भागेंगे? यार एक चीज़ बताइए, चोर जो है पुलिस सेम ही डायरेक्शन में ना भागेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में तो भागेंगे नहीं। मान लीजिए ऐसा थोड़ी है कि चोर भाग रहा है इस डायरेक्शन में और पुलिस भाग रहा है इस डायरेक्शन में, ऐसा तो होगा नहीं, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो देखिए यहाँ पर बोला क्या गया है, एक स्थान ए है और एक स्थान बी है, ठीक है। तो स्थान ए पर बच्चों एक सिपाही खड़ा था, ठीक है, एक सिपाही खड़ा था, उससे 500 मीटर दूरी पर, ये 500 मीटर दूरी है, और यहाँ पर ये चोर है, ठीक है। इसको सिपाही बना लो आप लोग और इसको चोर बना लो, और इन दोनों के बीच की दूरी जो है 500 मीटर पे है। तो ये जब चोरवा देखता है ना सिपाही जी को, तो ये भागना स्टार्ट कर देता है। और किस रफ्तार से चलता है बच्चों, बोला है कि वो 15 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भागने लगा। तो भैया जब सिपाही जी की नज़र पड़ी तो ये भी उसी क्षण भागने लगे। ये किस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से भागने लगे, तो ये 20 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भागने लगे, ठीक है। तो अब एक चीज़ बताइए, दोनों सेम डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन में है, तो स्टूडेंट, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि एक चोर और एक सिपाही जी थे, दोनों सेम डायरेक्शन, सेम दिशा की ओर भाग रहे हैं, यानी चोर जो है भाग रहा है उसी के डायरेक्शन में। जैसे मान लीजिए चोर इस डायरेक्शन में जा रहा है तो सिपाही जी भी उसका पीछा करेंगे और वो भी जो है इसी डायरेक्शन में जाएंगे, ठीक है। तो चोर की जो बच्चों चाल होती है ना, चोर की, चोर की जो चाल है यहाँ पे वो क्या है, ये पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से भागता है और सिपाही जी ये बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से भागते हैं, ठीक है। तो अब आप ही बताइए, यहाँ पर दो वस्तु हो, दो व्यक्ति हो, सेम ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो मैंने क्या कहा था, चाल में अंतर हो जाएगा, याद है, एस एस करके सेम डायरेक्शन में होगा तो सब्सट्रैक्शन कर देना है। तो मैंने एक फॉर्मूला बताया था, चाल बराबर दूरी बटा समय, याद रखना है, क्वेश्चन बन जाएगा। क्वेश्चन बन गया। चाल कितना है बच्चों, तो चाल में डायरेक्ट अंतर बता दीजिए कितना है, बीस और पंद्रह के बीच अंतर कितना है, पाँच है, ठीक है। उसके बाद देखिए किलोमीटर प्रति घंटा है बच्चों, इसको आपको मीटर पर सेकंड में बदलना ही होगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे दूरी जो दिया हुआ है मीटर में दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको भी आप लोग किलोमीटर प्रति घंटा में है ना, ये इसको मीटर पर सेकंड में बदल दीजिए। तो गुना में क्या कीजिएगा, पाँच बटा अठारह कीजिएगा। और फिर बराबर में दूरी कितना है, पाँच सौ मीटर का है। तो अब समय नहीं पता चल जाएगा, ऑफकोर्स पता चल जाएगा। देखिए तो पच्चीस दूनी पचास और एक जीरो का जीरो उतर जाएगा, तो यहाँ से टी बराबर कितना आया, अट्ठारह गुने बीस कीजिए तो ये तीन सौ साठ सेकेंड आया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सेकंड कहीं दिया हुआ नहीं है, क्या कीजिएगा, कहीं नहीं दिया हुआ, मिनट में दिया हुआ है। तो बच्चों सेकंड पता चल गया तो आप मिनट में निकालिएगा, तो भाग लगा दीजिए। मान लीजिए तीन सौ साठ पता चल गया ना, अब साठ में भाग लगा दीजिएगा तो ये छः बार में चला जाएगा, यानी छः मिनट पता चल गया आपको कि सिपाही चोर को कितना समय में पकड़ लेंगे। तो कितना मिनट में पकड़ लेंगे, छः मिनट। नहीं आया क्या समझ में जी? देखिए फिर से मैं समझा देता हूँ। X बराबर कितना आया था बच्चों आप लोगों का, तीन सौ साठ सेकेंड आया था, ठीक है। अब आप ही मुझे बताइए, साठ सेकेंड, साठ सेकेंड बराबर एक मिनट होता है, तो आप ही बताइए ना तीन सौ साठ सेकेंड ये कितना मिनट के बराबर होगा। तो हम लोग मान लेते हैं एक्स मिनट के बराबर होगा। तो देखिए तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कीजिए, देखिए तो एक जीरो से एक जीरो और छः छः के छत्तीस हो जाएगा, तो x बराबर क्या बचा, खाली छः ही ना बचा, तो x बराबर छः मिनट। तो यहाँ पे छः मिनट तो आ गया। तो इसी तरह मैंने क्या किया है, देखिए तीन सौ साठ सेकेंड था, मैंने डायरेक्ट इसमें भाग दे दिया साठ से, तो ये मिनट में आ जाएगा, ठीक है। तो कितना मिनट आ जाएगा बच्चों, छः मिनट आ गया आपका, ठीक है। तो ये तो हो गया समय, समय निकल गया छः मिनट। लेकिन अब पूछा है कि सिपाही अपने स्थान से कितनी दूरी पर चोर को पकड़ेगा, कितनी दूरी पर चोर को पकड़ेगा, दूरी भी निकालना है।
तो बच्चों अब आपको यहाँ पे दूरी निकालना है, ठीक है। तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय होता है, होता है बच्चों। समय तो अभी आपको पता चल गया है और चाल भी आपको पता है, लेकिन यहाँ पे चाल किसका लीजिएगा। देखिए तो बोला है सिपाही अपने स्थान से कितनी दूरी पर चोर को पकड़ेगा। पकड़ना किसको है, सिपाही को, तो सिपाही की चाल लीजिएगा, कितनी है वो, 20 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो यहाँ पे 20 कर दीजिए, गुने में समय कितना था, 6 मिनट निकला था। तो देखिए मिनट में है और यहाँ पे आवर में बदलना होगा, क्यों, क्योंकि देखिए ये 20 किलोमीटर प्रति घंटा है और ये 6 मिनट है, तो ये मिनट कैसे रहेगा, इसको भी आवर में बदल दीजिए। तो भैया मिनट को आवर में बदलने के लिए क्या कीजिएगा, फिर से 60 से भाग दे दीजिए। तो देखिए तो एक जीरो से एक जीरो और फिर छः से छः, तो क्या आया, 2 किलोमीटर दूरी आ गया। यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सिपाही चोर को कितने समय में पकड़ेगा, तो 6 मिनट में पकड़ेगा। कितनी दूरी पर पकड़ेगा चोर को, तो ये 2 किलोमीटर की दूरी पर पकड़ेगा। चलिए क्वेश्चन, तो चलिए स्टूडेंट एक क्वेश्चन आप सभी विद्यार्थियों के लिए होमवर्क रहेगा, बिल्कुल इसी टाइप का है, सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन है। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस क्वेश्चन को बनाकर आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना आंसर जरूर कीजिएगा, ताकि मुझे भी पता चल सके कि आप लोगों के द्वारा बनाया गया क्वेश्चन गलत है या फिर सही है, है ना। अगर गलत है तो मैं वहाँ आपको गाइड करने का प्रयास करूँगा, आपको बताऊँगा कि कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। बट हाँ, आप लोग बनाकर भेजिएगा तब ना पता चलेगा कि किस स्टूडेंट का कितना मेहनत है, कौन स्टूडेंट कितना मेहनत कर रहा है, नहीं कर रहा है, क्वेश्चन बन भी रहा है कि नहीं बन रहा है आप लोगों से। तो आप लोग जो है इस क्वेश्चन को बनाकर वीडियो के कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, एक डाकिया रोज एक नियत चाल से अपने घर से पोस्ट ऑफिस जाता है, परंतु जब वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो एक घंटा पहले पहुंच जाता है, और जब 5 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलता है तो 3 घंटे देर से पहुंचता है। तो डाकिया के घर से पोस्ट ऑफिस कितना दूर है ये आपको बताना है। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको भी एक ट्रिक के माध्यम से समझेंगे, ठीक है। और ये टाइप पूछ रखा है आपके एग्जाम में, आ रखा है ऐसा टाइप का प्रश्न है, ठीक है। मैं बताऊंगा किस ईयर में ऐसा प्रश्न पूछा गया था। देखिए प्रश्न का टाइप यह है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चला, ठीक है। तो जब वो एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो भैया वो कुछ समय पहले पहुंच जाता है, है ना। और जब वो वाई किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो फिर इतना समय देर से पहुंचता है, ठीक है। तो आपको ऐसे में दूरी बतानी होगी कि भाई डाकिया के घर से पोस्ट ऑफिस कितना दूर है। तो चलिए अब मैं आपको इस क्वेश्चन को हल करने का एक बहुत ही अच्छा ट्रिक बताता हूँ।
तो बच्चों बहुत अच्छा ट्रिक है। ट्रिक क्या है, देखिए दूरी निकालना है, है ना, तो दूरी बराबर देखिए कैसे निकलेगा, आपको दोनों चालों का गुणनफल कर देना है, दोनों चालों का गुणनफल, दोनों स्पीड को गुणा कर देना है और बटे में दोनों चालों का अंतर, दोनों चालों का अंतर कर देना है। यानी एक बार आपको ऊपर दोनों चालों को गुना कर देना है और बटा में दोनों चालों का अंतर, है ना, और इसके बाद गुना में दोनों समय का योग, दोनों समयों का योग, दोनों समयों का योग, यानी जोड़ देना है। देखिए कैसे बनेगा, अब आप ही बताइए। तो अब आप ही बताइए, देखिए दोनों चालों का गुणनफल कितना दे दिया है बच्चों। देखिए पहली चाल जो है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलता है और दूसरी चाल जो है 5 किलोमीटर प्रति घंटा की है। तो दोनों चालों का गुणनफल यानी 10 गुने 5 कर देना है और फिर अपॉन में दोनों चालों में अंतर, अब अंतर कर देना है, यानी इन दोनों में अंतर कर दीजिए तो 10 और 5 में अंतर कीजिएगा, 5 ही अंतर आएगा। अंतर का मतलब घटाओ, और फिर गुणों में समयों का योग, गुना में समय का योग। तो देखिए समय कितना दिया हुआ है, एक घंटा पहले यहाँ पे दिया हुआ है और तीन घंटा देर यहाँ पे दिया हुआ है, तो एक घंटा और तीन घंटा चार घंटा, तो गुने में चार हो जाएगा। तो देखिए तो पाँच दूनी दस, ठीक है, अब गुना कर दीजिए, दो पच्चे दस, दस गुने चार चालीस, तो चालीस किलोमीटर जो है बच्चों दूरी आ गई, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, चालीस किलोमीटर हो जाएगा। यानी डाकिया के घर से पोस्ट ऑफिस कितनी दूरी पर है, तो चालीस किलोमीटर की दूरी पर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन है, बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही क्वेश्चन है, तो जल्दी से बनाकर बता दीजिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक व्यक्ति चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो गंतव्य तक एक पूर्णांक एक बटा दो घंटे विलंब से पहुंचता है, परंतु जब वह छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो एक घंटा पहले पहुंच जाता है। तो उसकी यात्रा की दूरी बताएं, यानी दूरी बताना है बच्चों। तो अभी मैंने एक फॉर्मूला लिखवाया था, सूत्र लिखवाया था, कौन सा, जब भी दूरी निकालना हो आपको तो क्या करना है, चालों में गुणनफल, है ना, यानी दोनों चालों का गुणनफल, दोनों चालों का गुणनफल मैं बोला था करने के लिए, ठीक है। और इसके बाद दोनों चालों में, दोनों चालों में अंतर, ठीक है, यानी दूरी निकालना था तो दोनों चालों का गुणनफल बटा दोनों चालों में अंतर और फिर गुना में समय का योग, जितना भी समय दिया सबको जोड़ देना है, समय का योग, ठीक है। अब देखिए तो बच्चों, दोनों चालों का गुणनफल यानी चाल कितनी है, चार किलोमीटर प्रति घंटा और छः किलोमीटर प्रति घंटा, यानी चार गुने छः कर देना है और फिर बटा में अब दोनों चालों में अंतर, अब अंतर क्या हो जाएगा चार और छः में, तो दो का हो जाएगा, ठीक है। और फिर गुने में समय का योग, समय कितना दिया हुआ है देखिए तो एक दिया हुआ है एक पूर्णांक एक बटा दो और फिर एक दिया है एक घंटा, दो ही समय दिया है ना। एक बार तो बोलता है कि वो एक पूर्णांक एक बटा दो घंटे विलंब से, देरी से, है ना, और फिर एक बार दिया है कि एक घंटा पहले। तो देखिए तो एक पूर्णांक एक बटा दो है, इसको हम लोग इसको सॉल्व कीजिए तो, तो दो एक कम दो, दो में एक को जोड़िएगा तीन, तो तीन बटा दो हो जाएगा और प्लस में वन। अब दोनों को जोड़िए ना अच्छे से, तो इसको ये कितना हो जाएगा दो एक कम दो और दो में तीन को जोड़िएगा तो पाँच, तो पाँच बटा दो, तो गुने में क्या करेंगे पाँच बटा दो कर देंगे, ठीक है। काटिए तो दो दूनी चार, फिर दो से दो ही कैंसिल, तो छः पच्चीस तीस, तो तीस किलोमीटर जो है आपका आंसर आ जाएगा, है ना। तो उसकी यात्रा की दूरी कितनी है बच्चों, तीस किलोमीटर की है। क्या आप लोग का इतना आंसर आया था, जल्दी से आया था तो एक बार यस कर दीजिए, जल्दी से एक बार यस कर दीजिए बच्चों। यदि आप लोगों का आंसर आ चुका है तो आप लोग यस कर दीजिए। वेरी गुड, शाबाश। तो चलिए स्टूडेंट, आज की इस क्लास में ये टॉपिक आप लोगों का पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। यदि आप लोग इन सारे टाइप्स के क्वेश्चनों को कर लेते हो तो यकीन मानिए आपसे एक भी प्रश्न एग्जाम में नहीं छूटेगा, ठीक है। हाँ, और वैसे भी आप लोग अपना प्रीवियस पेपर बना सकते हो, आपसे हर एक क्वेश्चन बन जाएगा, इस, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। आप लोग 2010 से 2020 तक का प्रीवियस पेपर बनाइए और देखिए आपसे टाइम एंड वर्क से जितना भी क्वेश्चन पूछा है सब आप लोग बना लीजिएगा, क्योंकि मैंने हर एक इम्पॉर्टेंट टाइप को कवर कर दिया। तो चलिए स्टूडेंट अब चलते हैं। यदि आज की क्लास अच्छी लगी हो, आप लोग ऐसी टॉपिक वाइज वीडियो और चाहते हो, है ना, तो आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।